हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel US virtual campus में स्वागत है। आज का हमारा ये जो वीडियो सेशन है ये HUMAN BODY पर आधारित है। HUMAN BODY एक बहुत ही बड़ा चीज है और बायोलॉजी से जितने भी सवाल आते हैं उसमें ज्यादातर सवाल जो होते हैं वो HUMAN BODY पर आधारित होते हैं। HUMAN BODY में आपको कई तरह की चीजों की पढ़ाई करनी है। सबसे पहले हम लोगों ने इस सीरीज में डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ाई किया जो पार्ट ए था। पार्ट बी में हम लोगों ने ब्लड के बारे में पढ़ाई किया। आज का हमारा ये जो वीडियो सेशन का जो टॉपिक होगा जिस पर आज हम लोग चर्चा करेंगे, तो ब्लड से संबंधित अभी कुछ बातें रह गई हैं जिसमें कि आज हम लोग बात करेंगे। सबसे पहला बात करेंगे BLOOD GROUP पर, ठीक है ना। BLOOD GROUP से आपको सवाल आपको काफी देखने को मिलेंगे। और हमारा जो दूसरा जो टॉपिक होगा आज का हमारा वीडियो सेशन का, वो होगा उत्सर्जित तंत्र, ठीक है ना, या उत्सर्जन, आप इसको कहिए उत्सर्जन अथवा उत्सर्जित तंत्र पर आज हम लोग बात करेंगे। तो आज का हमारा जो वीडियो सेशन है दो टॉपिक पर आधारित है, वो है BLOOD GROUP और एक है एक्सक्रीटरी सिस्टम। चलिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट बातों को देख लेते हैं जो BLOOD GROUP से संबंधित है। देखिए जो पहला इंपॉर्टेंट बात है जो BLOOD GROUP से संबंधित है कि BLOOD GROUP की खोज किसने की, ठीक है ना। तो BLOOD GROUP जो रक्त, उसको आप कहिए रक्त वर्ग या BLOOD GROUP ज्यादा फेमस है, ठीक है ना। तो BLOOD GROUP का खोजकर्ता जो है, BLOOD GROUP का जो खोजकर्ता का नाम है वो लैंडस्टीनर, ठीक है ना। BLOOD GROUP का खोजकर्ता का नाम है लैंडस्टीनर। चलिए अब आप सभी जानते हैं कि हमारे शरीर में चार प्रकार के BLOOD GROUP हो सकते हैं। कोई व्यक्ति या तो BLOOD GROUP ए का हो सकता है, या तो वो बी हो सकता है, या तो ए बी हो सकता है, अथवा ओ हो सकता है। लेकिन इसके वर्गीकरण का आधार क्या है, हम किस आधार पर हम इस ब्लड को चार ग्रुप में विभाजित करते हैं, तो वह है एंटीजन। एंटीजन के आधार पर ही हमारे शरीर का जो मानव HUMAN BODY का जो ब्लड है वो चार ग्रुप में बांटा गया है, ठीक है ना। एंटीजन आप इसको ऐसा समझिए, एंटीजन के आधार पर के आधार पर रक्त को चार भागों में चार भागों में बांटा गया है। ये इसका आधार जो है वो एंटीजन है, ठीक है ना। वो कौन कौन BLOOD GROUP है, तो blood group A, blood group B, blood group A B और BLOOD GROUP ओ। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है इसमें, अब इससे इंपॉर्टेंट बातों को हम लोग देखते हैं। देखिए जो BLOOD GROUP ए बी है, है ना, इसको कहते हैं यूनिवर्सल रिसिपिएंट, यानी कि ये किसी से ये ब्लड ले सकता है। और BLOOD GROUP जो है ना, ये कहलाता है यूनिवर्सल डोनर, यानी कि किसी को BLOOD GROUP अपना दे सकता है। तो जो ए बी है वो यूनिवर्सल रिसिपिएंट है, यानी कि ए बी BLOOD GROUP वाले जो व्यक्ति हैं वो ए से ले सकते हैं यदि उनको ब्लड की जरूरत पड़े तो, वो बी से ले सकते हैं, वो ओ से ले सकते हैं, ठीक है ना, वो ए बी से भी ले सकते हैं। तो वो किसी से लेने वाले ये यूनिवर्सल रिसिपिएंट कहलाते हैं, ठीक है ना। अच्छा, अब BLOOD GROUP जो ओ है ये किसी को दे सकते हैं, ए वाले को दे सकते हैं, ये बी वाले को दे सकते हैं, ये डोनर कहलाते हैं, ठीक है ना, ये ए बी वाले को दे सकते हैं और ओ खुद ओ वाले को भी दे सकते हैं। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो <clears throat> ए बी है, जो रक्त समूह जो ए बी है, BLOOD GROUP जो ए बी है, इसको कहते हैं यूनिवर्सल रिसिपिएंट, ठीक है ना। ए बी जो है वो कहलाता है यूनिवर्सल, आप इसको समझिए रिसिपिएंट मतलब ग्राही, ग्रहण करने वाला, रिसिपिएंट सॉरी, ये कहलाता है यूनिवर्सल रिसिपिएंट, ये कहलाता है यूनिवर्सल रिसिपिएंट। और रिसिपिएंट का मतलब होता है ग्रहण करने वाला, ग्रहण करने वाला। चलिए ये तो आपका ग्रहण करने वाला हो गया, ठीक है। अच्छा, अब डोनर क्या कहलाता है, जो BLOOD GROUP ओ है, ठीक है ना, ये फोर्थ पॉइंट है, जो BLOOD GROUP ओ है, जो BLOOD GROUP ओ है ये क्या कहलाता है, यूनिवर्सल, ये कहलाता है डोनर कहलाता है। चलिए, तो ये इंपॉर्टेंट बात है कि जो ए बी है वो रिसिपिएंट है और जो ओ है वो डोनर है। अब एक इंपॉर्टेंट बात यहां पर है कि जो BLOOD GROUP ओ वाला जो व्यक्ति है, ठीक है ना, वो तो दे तो सभी को सकता है, लेकिन ले किसे सकता है? BLOOD GROUP ओ वाला व्यक्ति केवल ओ वाले ग्रुप ओ, ओ ग्रुप वाले व्यक्ति से ही वो ब्लड ले सकते हैं। यानी कि रक्त समूह, इसको अगर सरल भाषा में कहा जाए, रक्त समूह ओ वाला व्यक्ति, ओ वाला जो व्यक्ति, अगर किसी का BLOOD GROUP अगर ओ है तो वो सिर्फ ओ वाले व्यक्ति से ही वो ब्लड ले सकता है, ठीक है ना। रक्त समूह ओ वाला व्यक्ति सिर्फ ओ ग्रुप वाले, ओ ग्रुप वाले व्यक्ति से ही, ठीक है ना, चलिए ब्लड ले सकता है, ब्लड ले सकता है। चलिए अब कुछ और इंपॉर्टेंट बातों को देख लेते हैं। देखिए जो BLOOD GROUP ए बी है, इसमें एंटीबॉडी, ए बी का मतलब एंटीबॉडी, याद रखना बहुत सरल है। BLOOD GROUP ए बी में है ना एंटीबॉडी नहीं होता है और BLOOD GROUP ओ में एंटीजन नहीं होता है। चलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है ना, कि blood group A, blood group A B बहुत आसान है इसको याद रखना, ये एंटीबॉडी, ठीक है ना, BLOOD GROUP ए बी में एंटीबॉडी नहीं पाया जाता है, नहीं पाया जाता है, ठीक है ना। BLOOD GROUP ए है उसमें एंटीबॉडी नहीं मिलता है। अच्छा, अब BLOOD GROUP जो ओ है, ठीक है ना, इसमें एंटीजन नहीं पाया जाता है, ठीक है ना, एंटीजन नहीं पाया जाता है, ठीक है ना। ओ वाले BLOOD GROUP में एंटीजन नहीं मिलेगा, एंटीजन नहीं मिलेगा और ए बी वाले में ना एंटीबॉडी नहीं मिलेगा, लेकिन ओ वाले BLOOD GROUP में दोनों एंटीबॉडी यानी कि ए बी दोनों होता है, ठीक है ना। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात कि blood group, blood group BLOOD GROUP O में, ओ में दोनों एंटीबॉडी, एंटीबॉडी पाया जाता है, एंटीबॉडी पाया जाता है। चलिए हम लोग बात को आगे देखते हैं, ब्लड से संबंधित ये हमारा जो पॉइंट एट था, पॉइंट नाइन देखते हैं। देखिए यदि हमारे शरीर में ब्लड बहुत ज्यादा हो जाए, आरबीसी बहुत ज्यादा हो जाए, तो ये कहाँ जाकर के स्टोर होता है? ये स्प्लीन में जाकर स्टोर होता है। इसलिए स्प्लीन को ना अब शरीर का ना उसको ब्लड BANK कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए एक्सेस, आप इसको सरल भाषा में समझिए, एक्सेस है ना आरबीसी है ना स्प्लीन में, स्प्लीन में स्टोर होता है, है ना, स्प्लीन में स्टोर होता है, इसलिए है ना स्प्लीन को क्या कहते हैं? अतः, ठीक है ना, स्प्लीन को अतः, स्प्लीन मतलब प्लीहा, इसको आप हिंदी में समझिए, प्लीहा को शरीर का, शरीर का ब्लड BANK कहा जाता है, शरीर का ब्लड BANK कहा जाता है। तो ये BLOOD GROUP से संबंधित ये इंपॉर्टेंट बातें हैं। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। अब एक आरएच फैक्टर है, ठीक है ना, एक आरएच फैक्टर है, वो क्या होता है? सबसे पहले हम लोगों ने एंटीबॉडी और एंटीजन के बारे में बात किया था। अभी जस्ट आप यहाँ देख रहे हैं कि एंटीबॉडी क्या होता है और एंटीजन क्या होता है। एंटीबॉडी तो क्या करता है, ये डिजीज से फाइट करता है, ठीक है ना, और शरीर का इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। एंटीबॉडी क्या करता है, शरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और रोगों से ये फाइट करता है एंटीबॉडी। एंटीजन क्या करता है, एंटीजन वो पदार्थ है, आप ऐसा वो चीज है, एंटीजन कोई एक ऐसा चीज है जो कि एंटीबॉडी को निर्माण करने में ना स्टिमुलेंट, स्टिमुलेंट का काम करता है, मतलब उसको प्रेरित करता है। चलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि एंटीजन क्या है, एंटीजन है ना, एंटीबॉडी, एंटीबॉडी के निर्माण को, निर्माण को है ना प्रेरित करता है। इसको सरल भाषा में आप ऐसे समझिए, प्रेरित करता है। चलिए अब हम आते हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है आरएच फैक्टर, ठीक है ना, ये ब्लड से ही इंपॉर्टेंट बातें हैं। आरएच फैक्टर, आरएच फैक्टर भी एक एंटीजन है और इसका जो खोज करता था लैंडस्टीनर और वीनर, ठीक है ना, ये दो लोगों ने मिलकर के रियस मंकी है ना, रियस बंदर पर इन्होंने शोध किया और वहां से इन्होंने आरएच फैक्टर का खोज निकाला। तो आरएच फैक्टर, आरएच मतलब रियस है ना, रियस मंकी से आरएच नाम लिया गया है, ठीक है। चलिए तो क्या अब हमारी बातें हैं आरएच फैक्टर, आरएच फैक्टर भी एक, भी एक एंटीजन है। आरएच फैक्टर क्या है, एक एंटीजन है। चलिए अब इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आरएच फैक्टर का खोज करता कौन थे, ठीक है ना। चलिए इंपॉर्टेंट बात, चलिए आरएच फैक्टर का खोज, आरएच फैक्टर या तत्व उसको कहते हैं, का खोज लैंडस्टीनर, लैंडस्टीनर तथा एस वीनर ने किया था, तथा एस वीनर, ठीक है ना, ने किया था। चलिए, ये तो आरएच फैक्टर की खोज है। देखिए, एक आपके एग्जामिनेशन ओरिएंटेड बात क्या है, पॉइंट नंबर हम लोग थर्टीन की ओर मूव करते हैं। एक एग्जामिनेशन ओरिएंटेड बात क्या है कि यदि कोई पुरुष, यदि वो आरएच पॉजिटिव है और इसका विवाह हो जाता है किसी आरएच निगेटिव महिला से, थोड़ा ध्यान दे, दिया जाए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आरएच निगेटिव महिला से किसी का, किसी आरएच, आरएच प्लस फैक्टर वाले पुरुष का विवाह आरएच माइनस महिला वाले महिला से अगर हो जाता है तो इसका एक बच्चा जो अगर होगा तो वो जीवित होगा और बाकी जो शेष बच्चे उसके बाद होंगे वो मृत हो जाएंगे, मतलब मर जाएंगे। तो अगर कोई आरएच प्लस पुरुष का विवाह आरएच माइनस महिला के साथ होता है तो उनके एक बच्चे छोड़ करके उनका जो नेक्स्ट जो बच्चे होंगे वो जीवित नहीं रहेंगे, है ना। चलिए, कि एक बच्चे छोड़कर, एक बच्चा को छोड़कर शेष बच्चे, शेष बच्चे जीवित नहीं रहेंगे, जीवित नहीं रहेंगे। देखिए, ऐसा होता है कि किसी का एक संतान हुआ और एक संतान के बाद उसका जो बाद आने वाला संतान जो है वो मरमर जाता है, तो इसका मतलब है कि वहां पर आरएच फैक्टर का वहां मेन इशू है। और तो आरएच प्लस और पुरुष और आरएच माइनस महिला का जो विवाह होता है ना, वो बेमेल विवाह होता है, क्योंकि उनके एक ही बच्चे जीवित रहेंगे और बाकी मर जाएंगे। अतः हम कह सकते हैं, अतः आरएच प्लस पुरुष, ठीक है ना, तथा आरएच, आरएच माइनस महिला, ठीक है ना, का विवाह, का विवाह, ठीक है ना, है ना, एक अनुचित पेयर है, है ना, का विवाह एक अनुचित पेयर है या वो बेमेल पेयर है, आप उसको जो कह सकते हैं, या विवाह मतलब कि, मतलब कि आप उसको समझिए कि वो विवाह जो अब होगा अवैध हम नहीं कहेंगे, अवैध वाली बात नहीं कहेंगे, लेकिन वो साइंस के दृष्टिकोण से वो विवाह गलत होगा, आप ऐसे समझिए, ठीक है ना। आर एच प्लस पुरुष और आर एच माइनस महिला का जो विवाह होता है वो अनुपयुक्त है, अनसुटेबल है। इसको आप अगर इंग्लिश में समझें तो ये ज्यादा बेहतर होगा, अनसुटेबल है, ठीक है ना। चलिए, अब हम लोग बात करते हैं शरीर के उत्सर्जन। ये तो आरएच फैक्टर से संबंधित और BLOOD GROUP से संबंधित ये बात रहा। अब हमारा जो अगला जो टॉपिक होगा जिस पर हम लोग बात करेंगे वो टॉपिक होगा हमारा उत्सर्जन, ठीक है ना। अब हम लोग बात करेंगे उत्सर्जन को लेकर के। चलिए, उत्सर्जन क्या होता है? उत्सर्जन प्रक्रिया द्वारा नाइट्रोजन युक्त जो वेस्टेज होते हैं ना, वो शरीर द्वारा, वो शरीर से मूत्र मार्ग द्वारा निकाल दिए जाते हैं। उत्सर्जन प्रक्रिया क्या होता है, पहले उत्सर्जन किसको कहते हैं? तो नाइट्रोजन युक्त पदार्थ को शरीर से बाहर निकालने को है ना उत्सर्जन कहते हैं। उत्सर्जन है ना, उत्सर्जन प्रक्रिया में क्या होता है, चलिए अब हम, हम लोग इंपॉर्टेंट बात देखते हैं उत्सर्जन से संबंधित, ठीक है ना। इसको अगर इंग्लिश में कहें तो एक्सक्रीटरी सिस्टम की अब हम लोग बात करेंगे।
अब हमारा जो बात होगा वो दूसरा पॉइंट होगा एक्सक्रीटरी सिस्टम पर होगा, ठीक है ना। चलिए उत्सर्जन प्रक्रिया द्वारा अब हम इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातों को देखेंगे। उत्सर्जन, चलिए अब हम लोग इसके इंपॉर्टेंट बातों को देखेंगे। उत्सर्जन प्रक्रिया द्वारा नाइट्रोजन युक्त, नाइट्रोजन युक्त, ठीक है ना, चलिए पदार्थ, इसको नाइट्रोजनस हम लोग कंपाउंड कहेंगे, नाइट्रोजन युक्त पदार्थ। हाँ, अब हम लोग बार बार इसके लिए नाइट्रोजनस कंपाउंड इस्तेमाल करेंगे वर्ड, नाइट्रोजनस कंपाउंड, ठीक है ना, को शरीर से बाहर निकाला जाता है, को शरीर से बाहर निकाला जाता है। चलिए, तो ये क्या होता है भाई, एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंतर्गत क्या होता है कि शरीर का जो नाइट्रोजनस जो कंपाउंड है इसको हम शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। देखिए किडनी हमारे शरीर का मुख्य उत्सर्जन अंग है, ठीक है ना। चलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, पॉइंट नंबर टू, अब ये एक्सक्रीटरी सिस्टम का ये पॉइंट नंबर टू होने वाला है। चलिए देखिए जो किडनी है वो किडनी क्या है, पहले आप इस चीज को समझे। तो किडनी जो है वो हमारा मेन उत्सर्जन अंग है, ठीक है ना। किडनी हमारा मुख्य उत्सर्जन अंग है, ठीक है ना, उत्सर्जन अंग है, ठीक है ना, जिससे होकर, जिससे होकर नाइट्रोजनस कंपाउंड है ना, या नाइट्रोजन युक्त पदार्थ, नाइट्रोजन युक्त पदार्थ, ठीक है ना, चलिए मूत्र के रूप में शरीर से बाहर निकल जाता है, ठीक है ना। नाइट्रोजन युक्त पदार्थ जो होते हैं नाइट्रोजनस कंपाउंड, आप इसको कहें नाइट्रोजनस कंपाउंड, ठीक है ना। चलिए मूत्र के रूप में, मूत्र के रूप में बाहर निकल जाते हैं, मूत्र के रूप में बाहर निकल जाते हैं। चलिए अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। देखिए हमारे शरीर का एक्सक्रीटरी सिस्टम में कौन कौन से अंग आते हैं। पहला तो चीज ये है, ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम में अगर हम बात करते हैं ह्यूमन एक्सक्रीटरी, ठीक है ना, सिस्टम में कौन कौन से अंग आते हैं, तो इसमें सबसे पहला आता है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, वन पेयर यानी कि एक जोड़ा किडनी आता है। चलिए इसके बाद क्या आता है, वन पेयर, ठीक है ना, यूरेट्रस, यूरेटर्स, यूरेटर्स है ना, जिसको आप हिंदी में कहते हैं मूत्रवाहिनी, जिसको आप हिंदी में कहते हैं मूत्रवाहिनी आता है, ठीक है ना। एक पेयर किडनी होता है, एक पेयर आपका यूरेटर्स होता है, प्लस एक क्या होता है भाई, यूरिनरी ब्लैडर, एक क्या होता है, यूरिनरी यूरिनरी ब्लैडर होता है, ठीक है ना, जिसको आप मूत्राशय कहते हैं, जिसको आप मूत्राशय कहते हैं, ठीक है ना। और क्या होता है, एक यूरेथ्रा होता है, एक यूरेथ्रा होता है, चलिए, जिसको आप मूत्र मार्ग कहते हैं, है ना। हमारा जो मूत्र होता है वो यूरिनरी ब्लैडर में जाकर स्टोर होता है और फिर वो यूरेथ्रा द्वारा और पेनिस और वेजाइना द्वारा वो बाहर निकल जाता है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है, किडनी जो है वो हमारा मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। HUMAN BODY का जो मेन एक्सक्रीटरी जो ऑर्गन है वो किडनी है। हालांकि और भी सहायक ऑर्गन्स है, जैसे कि लीवर, लीवर से बाइल पिगमेंट वो निकल जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, जो कि फैसेस द्वारा वो अंतिम रूप से बाहर निकाल दिया जाता है अनडाइजेस्टेड फूड के साथ। दूसरा हमारा स्किन भी खुद क्या है, स्किन से पसीने आ रहे हैं, तो स्किन भी क्या है, स्किन भी एक एक्सक्रीटरी ऑर्गन का वो काम करता है, लेकिन ये सहायक एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। मेन जो है एक्सक्रीटरी ऑर्गन हमारे शरीर का वो है आपका किडनी। इसके अलावा हमारा लंग्स, फेफड़ा भी है जो कि CO2 को रिमूव करता है, तो वो भी हमारा एक्सक्रीटरी ऑर्गन के अंतर्गत आता है। चलिए, लेकिन हमारा जो HUMAN BODY का एक्सक्रीटरी सिस्टम किन चीजों से बना हुआ है इसको देखा जाए। ये सिस्टम है, एक तंत्र है, ऑर्गन और तंत्र में अंतर है, है ना। एक्सक्रीटरी सिस्टम मेनली वो किस चीज से बना हुआ है, तो एक पेयर इसमें किडनी होगा, मतलब एक जोड़ा किडनी होता है, दो किडनी होते हैं। चलिए, एक पेयर यूरेटर्स होता है जिसको आप मूत्रवाहिनी, अब जैसे कि दो किडनी से ना दो पाइप की तरह निकले होते हैं, ठीक है ना, और वो कहलाते हैं आपके यूरेटर्स कहलाते हैं, मूत्रवाहिनी, ठीक है ना। चलिए, एक पाइप की तरह होता है, एक बहुत महीन पाइप की तरह होता है। चलिए, इसके बाद एक क्या होता है, यूरिनरी ब्लैडर होता है, जिसको आप मूत्राशय कहते हैं। इसी में जाकर के जो यूरिन होता है वो इकट्ठा रहता है और यूरेथ्रा द्वारा वो मूत्र मार्ग द्वारा वो बाहर निकल, निकल जाता है। तो यह हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम है। लेकिन हमारे जो सहायक एक्सक्रीटरी सिस्टम, सहायक ऑर्गन्स ऑफ EXCRETION के अंतर्गत कौन कौन आते हैं, चलिए इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। Point number four, point number four देखते हैं। पॉइंट नंबर फोर क्या कहता है, अदर, है ना, organs of, other organs of excretion, यानी कि उत्सर्जन के अन्य अंग कौन कौन है, ठीक है ना। EXCRETION का मतलब उत्सर्जन, आप समझिए। चलिए, EXCRETION का मतलब उत्सर्जन है। उत्सर्जन के अन्य अंग कौन कौन से हैं, तो उत्सर्जन के अन्य अंग में आते हैं, चलिए इसको हम लेके चलते liver. Liver bile bile pigment को वो स्मॉल इंटेस्टाइन में डिस्चार्ज कर देता है, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन से वो अनडाइजेस्टेड फूड के साथ वो वो मलमूत्र द्वारा बाहर निकल जाते हैं। एक तो लीवर है, दूसरा कौन है भाई, स्किन है, जिसके द्वारा है ना स्वेट, पसीना और ऑयली सब्सटेंस बाहर निकलते हैं। इसके अलावा और कौन है, लंग्स है, जो कि लंग्स क्या करता है, तो ये CO2 को रिमूव करता है। ये रिमूव किसको करता है, CO2 को रिमूव करता है, ठीक है ना। तो लीवर, स्किन, लंग्स, ये हमारे किडनी के अलावा, आप ऐसे समझिए, किडनी के अलावा हमारे ये मुख्य, ये मतलब कहने का तात्पर्य है कि ये मुख्य हमारे उत्सर्जी अंग है, ठीक है ना। चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं।
नंबर फाइव में, पॉइंट नंबर फाइव देखते हैं कि पॉइंट नंबर फाइव क्या है। इस लीवर क्या करता है, बाइल पिगमेंट को निकालता है। स्किन क्या करता है, तो ये आ, स्वेट पसीना को और वाटर और साल्ट को बाहर निकालता है। लंग्स क्या करता है, लंग्स वो CO2 को रिमूव करता है। तो ये हमारे मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। और किडनी तो है ही, किडनी तो वो सारे जितने भी प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म के जो एंड प्रोडक्ट है, देखिए जो देखिए ये पहले ये समझते हैं कि CO2 बनता कैसे है। तो CO2 जब हम रेस्पिरा मतलब श्वसन लेते हैं तो कार्बोहाइड्रेट के टूटने से कार्बोहाइड्रेट के टूटने से CO2 बनता है और ये लंग्स द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। अब जो प्रोटीन का जो उपापचय होता है और उसका जो एंड प्रोडक्ट निकालने का एकमात्र साधन किडनी है, ठीक है ना। चलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, इसको आप ऐसे समझिए, प्रोटीन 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 उपापचय के, उपापचय का मतलब आप मेटाबॉलिज्म समझिए, मेटाबॉलिज्म के एंड प्रोडक्ट एंड प्रोडक्ट को बाहर निकालने का निकालने का एकमात्र साधन क्या है आपका, किडनी है। चलिए किडनी हमारे शरीर में कितना होता है भाई, तो एक पेयर में रहता है। किडनी का वजन कितना होता है, किडनी का भार, किडनी का भार हमारे HUMAN BODY में कितना होता है, तो लगभग डेढ़ सौ ग्राम, ठीक है ना। अच्छा, किडनी का जो मेन जो किडनी किससे बना हुआ है, तो नेफ्रॉन से बना हुआ है। किडनी का ये फंक्शनल यूनिट और स्ट्रक्चरल और फंक्शनल दोनों कह सकते हैं। किडनी का जो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है वो नेफ्रॉन है। एक किडनी में लगभग वन मिलियन नेफ्रॉन्स होते हैं, यानी कि दो किडनी में ट्वेंटी लाख लगभग नेफ्रॉन्स मिलते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो किडनी का बहुत इंपॉर्टेंट बात है, किडनी का स्ट्रक्चरल, इसको आप इंग्लिश में समझें, संरचना एंड फंक्शनल, है ना, स्ट्रक्चरल और फंक्शनल जो यूनिट होता है वो क्या है, तो वो है सर नेफ्रॉन, वह है नेफ्रॉन। और एक किडनी, प्रत्येक किडनी में लगभग वन मिलियन नेफ्रॉन होते हैं। पॉइंट नंबर एट, ये पॉइंट नंबर सेवन था, पॉइंट नंबर एट चलते हैं। प्रत्येक किडनी में, प्रत्येक किडनी में, ठीक है ना, वन मिलियन, ठीक है ना, नेफ्रॉन होते हैं। चलिए नेफ्रॉन होते हैं, यानी कि दोनों किडनी मिलाकर के लगभग बीस लाख हो गए, एक मिलियन में दस लाख। चलिए हम लोग आगे आते हैं। देखिए इसमें मेन है कि यूरिया, ठीक है ना, ये सारी क्या है, देखिए यूरिया, CO2, ammonia, ठीक है ना, ये सारे क्या है, एक्सक्रीटरी सब्सटेंस है, उत्सर्जी पदार्थ हैं। और इसमें सबसे जो टॉक्सिक होता है वो अमोनिया होता है। अगर कहा जाए कि अगर मतलब CO2, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है ना। चलिए यूरिक, है ना, यूरिक अम्ल, यूरिक अम्ल। चलिए ये सारे क्या हैं, ये CO2 ये उत्सर्जी पदार्थ है। यूरिक अम्ल क्या है, उत्सर्जी पदार्थ है। अमोनिया भी क्या है, उत्सर्जी। यूरिन भी आप यूरिक, यूरिक अम्ल तो आपने ले लिया। चलिए इसके बाद हम ले लेते हैं अमोनिया, और इसके बाद ले लेते हैं अमोनिया में है ना सर्वाधिक टॉक्सिक, टॉक्सिक मतलब जहरीला, सर्वाधिक टॉक्सिक पदार्थ अमोनिया है, है ना, जो कि यही यूरिया में जाकर के कन्वर्ट कर जाता है, अमोनिया है। चलिए देखते हैं यूरिया शरीर में कहाँ बनता है। यूरिया जो शरीर में होता है ना वो लीवर में बनता है, और यूरिन कहाँ बनता है, मूत्र का निर्माण होता है आपका आ, क्या कहते हैं, किडनी में होता है। लेकिन यूरिया का फिल्ट्रेशन कहाँ पर होता है, छनन क्रिया कहाँ पर होता है, तो वो किडनी में होता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चलिए यूरिया का निर्माण चलिए कहाँ पर होता है, लीवर में होता है। अच्छा यूरिन मतलब मूत्र का निर्माण कहाँ पर होता है, मूत्र का निर्माण जो होता है वो किडनी में होता है। बहुत साधारण सी बात है। यूरिया का फिल्ट्रेशन कहाँ पर होता है, यूरिया का फिल्ट्रेशन छनन उसको कहिए आप इंग्लिश में, हिंदी में फिल्ट्रेशन है ना, इंग्लिश वर्ड हो गया छनन, कहिए छनता कहाँ पर है, तो ये किडनी में छनता है। एक स्वस्थ मनुष्य है ना 180 लीटर पर डे उसका किडनी जो है ना वह ब्लड को फिल्ट्रेट करता है, ठीक है ना। एक स्वस्थ मनुष्य में बहुत इंपॉर्टेंट बात है, एक स्वस्थ मनुष्य में, एक स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन, ठीक है ना, 180 लीटर है ना ब्लड है ना का फिल्ट्रेशन, का फिल्ट्रेशन मतलब छनन, ठीक है ना, किडनी द्वारा होता है, है ना, किडनी द्वारा होता है। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं, पॉइंट नंबर 12 में आते हैं। चलिए देखिए मूत्र का पीला रंग क्यों होता है। मूत्र यूरोक्रोम एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यूरोक्रोम एक पिगमेंट है जिसके कारण मूत्र का रंग जो होता है वो पीला होता है, ठीक है ना। यूरोक्रोम बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यूरोक्रोम है ना वर्णक जिसको आप इंग्लिश में पिगमेंट कहते हैं, ठीक है ना, के कारण, के कारण है ना मूत्र का रंग, मूत्र का रंग क्या होता है, पीला, पीला होता है। चलिए चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे देखते हैं। देखिए यदि ब्लड में यदि यूरिन की यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है, इसको क्या कहते हैं, यूरेमिया कहा जाता है। एक प्रॉब्लम है, ये किडनी का प्रॉब्लम है, ठीक है ना। यदि किडनी खराब होना शुरू हो जाए, खराब किडनी में क्या होता है कि अब वहां पर यूरिया का छनन नहीं होता है। देखिए 108 लीटर, सॉरी हमने क्या क्या कहा था अभी थोड़ा देर पहले कहा था कि 180 लीटर है ना ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है किडनी द्वारा, और इसमें मूत्र का निर्माण कितना होता है, तो 1 से 1.5 लीटर। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ मैं मिस कर गया हूं, है ना, प्रतिदिन प्रतिदिन हमारे शरीर में हमारे शरीर में लगभग है ना एक से है ना डेढ़ लीटर, एक से डेढ़ लीटर है ना मूत्र का निर्माण होता है। हालांकि ये चीज वेरिएबल है, मूत्र का निर्माण होता है। हम ज़्यादा पानी पिएंगे वो चीज़ ज़्यादा होगा, कम पानी पिएंगे कम होगा। क्लाइमेट भी बहुत मायने रखता है, हमारा भोजन भी बहुत मायने रखता है, लेकिन एक औसतन अगर कहा जाए तो मूत्र का जो निर्माण होता है वो एक से डेढ़ लीटर होता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर हम लोग बात करेंगे, डायूरेटिक सब्सटेंस क्या होता है। डायूरेटिक सब्सटेंस वो सब्सटेंस होता है जो मूत्र के मात्रा को बढ़ा दिया जाता है, है ना, मूत्र के मात्रा को बढ़ा देता है वो। जैसे कि चाय, कॉफी या कोई शीतल पेय पदार्थ, हम जितना ज्यादा लेंगे हमारा मूत्र उतना ज्यादा बढ़ेगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, डायूरेटिक क्या होता है, चलिए इंग्लिश का भी वर्ड है और बायोलॉजी में भी हम देखना है। चलिए देखिए, डायूरेटिक, ठीक है ना, वैसे पदार्थ होते हैं, वैसे पदार्थ होते हैं जो हमारे शरीर में, जो हमारे शरीर में है ना यूरिन की मात्रा को बढ़ा देते हैं, यूरिन की मात्रा को बढ़ा देते हैं, ठीक है ना, जो हमारे शरीर में यूरिन की मात्रा को बढ़ा देते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए अगर हम कह सकते हैं तो उदाहरण के लिए आप कहें टी, चाय, कॉफी या बेवरेज, ये जितने भी शीतल पेय पदार्थ हैं ये डायूरेटिक्स का काम करते हैं। चलिए, यूरेमिया क्या होता है, मैं यूरेमिया के बारे में बात कर रहा था। यदि किडनी खराब हो जाए तो यूरिया का एक्युमुलेशन होने लगता है ब्लड में, इसी को यूरेमिया कहते हैं, ठीक है ना, जिसको हम लोग दूर करने के लिए डायलिसिस का सहारा लेते हैं। तो डायलिसिस का संबंध शरीर के किस ऑर्गन से है? डायलिसिस का संबंध है ना किडनी से है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से। चलिए, ब्लड में, ब्लड में यूरिया की मात्रा है ना बढ़ने को, बढ़ने को यूरेमिया कहा जाता है, ठीक है ना, यूरेमिया कहा जाता है। चलिए, अगर ब्लड में अगर आपका यूरिया का मात्रा बढ़ गया तो इसे यूरेमिया कहते हैं, ठीक है ना। और इसको दूर करने के लिए किस, किसका सहारा लिया जाता है? डायलिसिस का। तो डायलिसिस का संबंध किससे है? बहुत इंपॉर्टेंट बात है, डायलिसिस का संबंध का संबंध किडनी से है, ठीक है ना, डायलिसिस का संबंध किडनी से है। चलिए, तो ये बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट बात था आज का हमारा इस वीडियो सेशन का। इसमें हम लोगों ने मेनली रूप से उन्हीं चीजों को देखा है जो कि एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। हम लोग ये जो वीडियो सेशन जो लेके चल रहे हैं ये मेनली जीएस पर्पस से है, हम लोग कोई मेडिकल के दृष्टिकोण से बात नहीं कर रहे हैं। अगर मेडिकल के दृष्टिकोण से बात करना होता तो आपको पूरा किडनी में समझाता कि किडनी से कैसे यूरिन फॉर्मेशन होता है, कैसे ब्लड का उसमें फिल्ट्रेशन होता है, ये पूरा प्रक्रिया हम लोग समझते हैं। लेकिन चूंकि हमारा ये जीएस पार्ट का ये हिस्सा है और इसमें बहुत ज्यादा डिटेल जाने की जरूरत नहीं है, हम लोगों ने सिर्फ उन्हीं बातों को देखा है जिनके आधार पर एग्जामिनेशन में बार-बार प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आज का हमारा वीडियो सेशन का बस दो ही बात इंपॉर्टेंट रहा, एक हम लोगों ने BLOOD GROUP को देखा और दूसरा कि जो एक्सक्रीटरी सिस्टम से जुड़ी हुई मुख्य बातें। इसमें हमें यह समझना है कि हमारा जो मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो किडनी है। किडनी दो, एक पेयर में है, यानी कि दो किडनी, ठीक है ना। अच्छा, और इसका जो वजन होता है वो लगभग 150 ग्राम से 160 ग्राम के बीच ये वैरी करता है एडल्ट में। चलिए, अब किडनी का मेन फंक्शन क्या है, तो जितने भी नाइट्रोजनस जो कंपाउंड है, सब्सटेंस है, उनको वो मूत्र के रूप में वो बाहर निकालता है। फिल्ट्रेशन इसका मेन, ये ब्लड को फिल्ट्रेट करता है। एक स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन 180 लीटर ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है, जिसको अगर हम कहें तो वो मतलब कि 180 लीटर ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है किडनी द्वारा, जिसमें कि लगभग 1 से 1.5 लीटर है ना यूरिन का निर्माण होता है। यूरिन क्यों पीला होता है, तो यूरोक्रोम एक पिगमेंट है जिसकी उपस्थिति के कारण यूरिन जो होता है वो उसका निर्माण होता है, मतलब वो पीला होता है। यूरिन का पीएच मान कितना होता है, तो यूरिन का पीएच जो वैल्यू होता है वो लगभग 6 होता है, अम्लीय होता है, ठीक है ना, अम्लीय होता है। अब ब्लड क्यों क्षारीय होता है, तो देखिए यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ब्लड क्यों क्षारीय है, क्योंकि सारे अम्ल तो किडनी द्वारा बाहर निकाल दिए जाते हैं, वो छन जाता है, सारे अम्ल जितने शरीर के एसिड्स हैं वो सारे तो छन के बाहर निकल जाते हैं, ब्लड प्यूरिफाई हो जाता है, इसीलिए ब्लड क्षारीय होता है और यूरिन एसिडिक होता है। तो यूरिन का जो पीएच है, यूरिन का जो पीएच वैल्यू है वो लगभग 6 है। और जो इसके पिछले वाले सेशन में बात हुआ था कि ब्लड का जो पीएच है वो कितना है, तो सेवन पॉइंट वो फोर है। ब्लड का जो पीएच है वो कितना है, 7.4 है। ये जो ये प्रकृति से अम्लीय है और ये प्रकृति से क्षारीय है। ये प्रकृति से अम्लीय इसलिए है क्योंकि अभी ये तो बाहर निकल जाता है। इसमें यूरिन में एक बात मैं इंपॉर्टेंट बात बता दूं, यूरिन में क्या होता है, यूरिन में है ना 95% जल होता है, 95% जल होता है, आ केवल 2% ही यूरिया होता है, है ना। HUMAN BODY के यूरिन में 95% जल होता है और केवल 2% ही यूरिया पाया जाता है। तो बच्चों आज का हमारा ये वीडियो सेशन में इतना ही बात रहा। फिर आपको आगे के दिनों में HUMAN BODY से रिलेटेड और भी बातें सामने रखी जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, आप अपने व्यूज अपने ओपिनियन को जरूर दें, इसके लिए कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। और आप यदि नए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दूसरे को आप इसे जरूर दें ताकि आपके तरफ वो भी बेनिफिट पा सके। तो आज की बात बस इतना ही। Thank you very much.